नमस्कार मेरे प्रिय विद्यार्थियों, तो यहाँ पर देखिए मैं आपके लिए लेकर आया हूँ RBSE board, board of secondary education Rajasthan half yearly question paper 2022 class 9 subject English का आपको जो 8 दिसंबर को पेपर होने वाला है उसके लिए मैं यहाँ पर आपके लिए इसका रियल question paper लेकर आ चुका हूँ। तो आपको उसका रियल पेपर आपको दिखाया जाएगा। तो आपको यदि इस पेपर को पूरा तैयार कर लेते हो तो आपको मैं गारंटी दे सकता हूँ आप 80 में से 80 नंबर लेकर परीक्षा में भौकाल मचाकर आ सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको इसे सोल्व करने के लिए 3 घंटे 15 मिनट का समय मिलेगा। 80 नंबर का पेपर आपका रहने वाला है। तो आइए वीडियो को हम बिना किसी देरी के यहाँ पर शुरू कर लेते हैं।
तो यहाँ पर आप देखेंगे आपका सबसे पहले हम देखते हैं सेक्शन ए रीडिंग वाला सेक्शन हम यहाँ पर देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 हमें दिया है read the passage carefully and यहाँ पर देखिए हमें एक पैसेज दिया है, इस पैसेज को हमें केयरफुली रीड करना है और क्वेश्चन का आंसर हमें देना है। तो आइए हम यहाँ पर देखते हैं, पढ़ते हैं सबसे पहले हम पैसेज को। Helen Keller lost her eyesight and hearing at the age of 2 because of an illness. She became deaf. She also lost the ability to speak for we learn to speak by. आगे हम देखते हैं यहाँ पर, तो ये सारा आपको पैसेज यहाँ पर दिए गए हैं, ठीक है। आइए हम आपको डायरेक्ट क्वेश्चन का आंसर आपको बताते हैं, ठीक है। क्वेश्चन को किस तरह सोल्व करना चलिए मैं आपको वो भी बता देता हूँ। देखिए क्वेश्चन पहला में दिया है बी लर्न टू स्पीक। देखिए जो पैसेज वाले क्वेश्चन रहते हैं उनको सोल्व करने का तरीका क्या रहता है, जो आपके क्वेश्चन में जो कीवर्ड रहते हैं उन्हें आपको ढूंढना पड़ता है पैसेज में ही। जैसे कि यहाँ पर देखिए आपका मेन कीवर्ड दिखा है बी लर्न टू स्पीक। आप इन शब्दों को मैच कराइए यानी कि ढूंढिए अपने पैसेज में। तो हम ढूंढते हैं बी लर्न टू स्पीक कहाँ लिखा है भैया, तो हम ढूंढते हैं भैया बी लर्न टू स्पीक कहाँ पर लिखा है, कहाँ पर लिखा है। तो देख सकते हैं आप, है ना, यहीं पर हमें लिखा गया है be learn to speak by, इसी के आगे आपका आंसर यहाँ पर लिखा गया है लिमिटिंग व्हाट वी हियर। तो इसका आगे आपके लिख देंगे आपका आंसर यहीं पे मिल गया है हमको by limiting what we hear. इसी तरह हम दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, इसमें आपका मेन कीवर्ड है Miss Sullivan helped Helen to. तो हम भी यहाँ पर ढूंढते हैं, ठीक है। मिस सुलिवन, देखिए यहीं पे लिखा गया मिस सुलिवन हेल्प हेलेन, है ना। क्या है आंसर इसका, यहीं पर आगे आंसर लिखा गया आपका taught her to speak read and write. तो यहीं पर हम आंसर लिख देंगे स्पीक रीड एंड राइट। इसी तरह आप सारे पैसेज वाले क्वेश्चन को आपको सोल्व करना है, बिल्कुल आपको इजीली सोल्व करते बन जाएगा। तो तीसरे क्वेश्चन हम देखते हैं what did Helen do for the blind and the deaf. तो उसका आंसर आप लिखेंगे Helen helped the blind and the deaf. Fourth question है when did Helen Keller lose her eyesight and hearing. तो इसका आंसर तो आपको फर्स्ट पैसेज में ही देखने को मिल जाएगा। इसका आंसर होगा आपका एट द एज ऑफ 2, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन हमारा which word in the passage means one who is not able to see. तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी ब्लाइंड।
आइए अब हम देखते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू। तो यहाँ पर हमें क्वेश्चन नंबर टू हमें दिया है, read the passage carefully and answer the questions given below. तो वीडियो के आगे मैं आपको बताऊंगा कि आप इसका पीडीएफ किस तरह डाउनलोड कर सकते हैं, तो वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखिएगा। तो ये आपका पैसेज है, ठीक है, पैसेज को आप देख लीजिए अच्छे तरीके से। आइए अब हम दिखाते हैं आपको इनके क्वेश्चन के आंसर। तो देखिए पहला क्वेश्चन हमें दिया है, the scientific invention began after the industrial revolution of, तो उसका आंसर आप लिखेंगे सेवेंटी एट्टी नाइन, इसका जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा। दूसरे क्वेश्चन हमें दिया है, the cabin for the pilot is called a, इसका आंसर आप लिखेंगे यहाँ पर कॉकपिट। इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देख सकते हैं आप, हम यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन हमारा दिया है, an aeroplane has an engine that is worked by, तो उसका आंसर होगा आपका पेट्रोल। फोर्थ क्वेश्चन है, which of the following is the fastest means of transport, तो उसका राइट आंसर होगा आपका option number D aeroplane. Fifth question है, we are living in the, इसका राइट आंसर होगा आपका एज ऑफ साइंस। अब यहाँ पर देखिए सेक्शन बी राइटिंग वाला सेक्शन यहाँ पर आता था। क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें करना क्या है, पैसेज को पढ़कर हमें यहाँ पर जो है उसके नोट्स बनाने हैं और हमें सूटेबल टाइटल भी यहाँ पर देना है। तो विद्यार्थियों यहाँ पर जो भी आपको क्वेश्चन का आंसर छूटा रहे आपको इनके आंसर मिलेंगे पार्ट टू में, ठीक है। तो अभी हमसे जितना हो सकता है मैं आपको आंसर दे दे रहा है, बाकी आपको इन, इन, इनके आंसर मिलेंगे किसमें, पार्ट टू में। तो यदि आप इसका पार्ट टू जल्द से जल्द पाना चाहते हो तो आपको इस वीडियो पर करना क्या है, पाँच सौ लाइक्स का टारगेट आपको कंप्लीट इस पर करवा देना है, ज़्यादा बड़ा टारगेट नहीं है। जैसे इस वीडियो पर पाँच सौ लाइक्स कंप्लीट होंगे आपको उसका पार्ट टू भी देखने को मिल जाएगा और पार्ट टू की लिंक देखने को मिल जाएगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। क्वेश्चन फोर आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको अपने प्रिंसिपल के लिए ट्रांसफर सर्टिफिकेट की एप्लीकेशन लिखनी है, क्योंकि आपके जो पिता का ट्रांसफर है शिवपुरी में हो गया है। इसका अथवा में आपको करना क्या है, आपको अपने फ्रेंड को अपनी बहन की शादी में अटेंड होने के लिए एक लेटर लिखना है। क्वेश्चन फाइव में हमें यहाँ पर किसी एक विषय पर ऐसे लिखना है, तो हम, हमारा जो यहाँ पर ऐसे रहेगा वंडर ऑफ साइंस रहेगा, वंडर ऑफ साइंस पर हम ऐसे लिखेंगे पार्ट टू में। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमें दिया है यहाँ पर, हमें यहाँ पर इम्पोर्टेंस ऑफ ट्रीज पर यहाँ पर क्या करना है, शॉर्ट पैराग्राफ लिखना है। तो आइए अब हम देखते हैं यहाँ पर सेक्शन सी ग्रामर हम देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में हमें जो है यहाँ पर करेक्ट अल्टरनेटिव का चूज करना है। जो ब्लैंक में हमें जो वर्ड दिए गए हैं इनका हमें करेक्ट अल्टरनेटिव चूज करके लिखना है, कोई भी पांच हमें फिल करने हैं। तो पहले हम देखते हैं he is blank M A in English, तो इसका राइट आंसर होगा आपका यहाँ पर देखिए यहाँ पर एम ए लिखा गया है। देखिए यहाँ पर इंग्लिश के नियम के अनुसार तो आपका ए आना चाहिए, क्योंकि एम जो है यहाँ पर क्या है, व्यंजन है, है ना। लेकिन यदि हम इसे हिंदी में पढ़े तो क्या होगा, यहाँ पर हिंदी में यदि हम पढ़ते तो देखिए इसे हम पढ़ते हैं एम ए, तो यहाँ पर देख सकते हैं आप इसका पहला लेटर क्या है ए, और ये किस में आता है वोवल्स, यानी कि स्वर में आता है, तो इसके अनुसार वोवल्स के पहले क्या लगता है आपका एन लगता है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा आपका एन। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, how blank water is left in the bottle. आपको बताना है यहाँ पर मच आएगा फिर मेनी आएगा। देखिए यहाँ पर आएगा मच। तीसरे हम देखते हैं Sumit is the blank student in the school. यहाँ पर आपको बताना है वाइज आएगा, वाइजर आएगा या फिर वाइजर आएगा। देखिए यहाँ पर पूरे स्कूल की बात हो रही है, यदि खुद की ही बात हो रही होती तो यहाँ पर क्या आता, वाइस आता। यदि दो लोग के बीच की बात होती होती तो यहाँ पर वाइजर आता, लेकिन यहाँ पर पूरे स्कूल की बात हो रही है कि सुमित जो है सबसे बुद्धिमान विद्यार्थी है, तो यहाँ पर क्या आएगा, वाइसेस्ट, सुपरलेटिव डिग्री यहाँ पर लग जाएगी। फोर्थ क्वेश्चन है did you see blank lion in the forest. तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर आएगा आपका एनी, क्योंकि जो एनी है उसका प्रयोग हम या तो नकारात्मक वाक्यों में करते हैं या फिर जो प्रश्नवाचक वाले वाक्य रहते हैं उनमें करते हैं। तो देखिए आप जैसे थे अंत में लगा है क्वेश्चन मार्क, यानी कि यहाँ पर एनी का प्रयोग होगा। तो आपको यह नियम को भी आपको याद करके रखने, हमें यहाँ पर सम या फिर एनी में से किसी एक का उपयोग करना था। फिफ्थ क्वेश्चन हम देखते हैं, every year thousands of people die blank malaria. तो यहाँ पर आपको बताना है ऑफ आएगा फिर फ्रॉम आएगा फिर देना आएगा। तो यहाँ पर आपका आएगा आंसर ऑफ। हर साल जो है हजारों लोग मलेरिया से मरते हैं। छठवां है blank she works hard she will fail. बताना है इफ आएगा फिर अनलेस आएगा। तो यहाँ पर क्या आएगा अनलेस, क्योंकि देखिए यदि हम इस पढ़ते हैं इफ की मीनिंग होती है यदि, अनलेस की मीनिंग होती है यदि नहीं। तो यदि नहीं यहाँ पर अच्छा जम रहा है, क्योंकि देखिए यदि, यदि वह वर्क हार्ड नहीं करती है तो वह फेल हो जाएगी, जम रहा है ना, तो इसलिए यहाँ पर अनलेस का प्रयोग किया जाएगा। आइए अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। यहाँ पर हमें do as directed solve करना है, तो हम सारे सोल्व यहाँ पर कर देंगे। पहला में दिया है do you do you went there yesterday. हमें यहाँ पर जो है इसे इंट्रोगेटिव में चेंज करना है। तो इंट्रोगेटिव में चेंज करने के लिए हम करते क्या है, सबसे पहले आपको जो क्रिया दी रहती है उसका हम बनाते हैं क्वेश्चन टैग। ठीक है, यहाँ पर हमें क्रिया के दी है वेंट। वेंट जो है गो का सेकंड फॉर्म है। गो की तीन वर्ब होती है, go, first go, second went, third gone. तो यहाँ पर जो है सेकंड फॉर्म है वेंट। तो वेंट फर्स्ट फॉर्म के लिए क्वेश्चन टैग होता है डू, सेकंड फॉर्म के लिए क्वेश्चन टैग होता है डिड, थर्ड क्वेश्चन के लिए, थर्ड फॉर्म के लिए क्वेश्चन टैग होता है डस। तो वहाँ पर है सेकंड फॉर्म, तो उसके लिए क्वेश्चन टैग आएगा डिड। सर्वप्रथम आपने लगाया डिड, फिर हम सब्जेक्ट जो आपको दिया है जैसे का वैसा लिख देंगे, फिर जो भी हमें वर्ब दी थी उसकी हम फर्स्ट फॉर्म लिख देंगे। वेंट की फर्स्ट फॉर्म होगी गो, फिर वाक्य में जो ऑब्जेक्ट दिया है वे हम जैसा का वैसा लिख देंगे। तो हमने लिख दिया देयर यस्टरडे, और इंट्रोगेटिव है इसलिए अंत में लगा देंगे हम क्वेश्चन मार्क। आइए सेकंड क्वेश्चन हम देखते हैं। दे प्लेड हॉकी, हमें इसे जो है पैसिव वॉइस में चेंज करना है। तो सबसे पहले हम करेंगे क्या, यहाँ पर जो आपको ऑब्जेक्ट दिया है पैसिव वॉइस बनाने के लिए हम सबसे पहले लिखते हैं ऑब्जेक्ट, है ना। एक्टिव वॉइस में हम लिखते हैं सबसे पहले सब्जेक्ट। देखिए यहाँ पर सब्जेक्ट ऑलरेडी दिए गए हैं। पैसिव वॉइस बनाने के लिए हम सबसे पहले लिखते हैं ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या है, हॉकी। अब फिर जो हमें सब्जेक्ट दिया है, जो हमें वर्ब दिया है उसके हिसाब से हम लगाते हैं यहाँ पर वर्ब, ठीक है। तो यहाँ पर प्लेड है यानी कि खेल चुका है, चुका है मतलब कि क्या है, पास्ट टेंस में आ रहा है, और पास्ट टेंस के लिए लग, क्या लगता है, वास लगता है। फिर हम प्लेड जैसे का वैसे लिख देंगे और फिर हम बाय लगाकर यहाँ पर दे का देम कर देंगे। थर्ड क्वेश्चन हमें दिया है he is very tired he can not work any more. हमें यहाँ पर इन दोनों सेंटेंस को सो और दैट का प्रयोग करके कंबाइन करना है। तो उसका रूल क्या होता है, वेरी को हटाकर हमने सो लगा दिया और फिर जहाँ पर भी फुल स्टॉप है फुल स्टॉप की जगह हमने लगा दिया दैट, तो और बाकी वाक्य जैसे का वैसा हो गया आपका कंप्लीट। बस फोर्थ क्वेश्चन है, हमें यहाँ पर जो है जंबल वर्ड्स को रीअरेंज करके मीनिंगफुल सेंटेंस क्रिएट करना है। तो सबसे पहले रीअरेंज का रूल क्या होता है, सबसे पहले आप लिखते हैं क्या, सबसे पहले आप लिखते हैं सब्जेक्ट, फिर आप लगाते हैं वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट जैसा का वैसा लिख देते हैं, ठीक है। तो देखिए सब्जेक्ट यानी कि कर्ता, कर्ता कौन होता है, कर्म करने वाला। कर्म कौन करता है, इंसान करता है, सिंपल सी बात है ना। तो यहाँ पर सब्जेक्ट क्या होगा आपका, यू। यू का अर्थ होता है तुम, तुम यानी कि हम, हम क्या करते हैं, कर्म करते हैं, इसलिए हम क्या है, कर्ता है, यानी कि सब्जेक्ट है। तो सबसे पहले आपने लिखा यू, फिर आपने लगाई वर्ब, यहाँ पर ढूंढिए वर्ब क्या है, वर्ब है आपकी केन। फिर हमने ऑब्जेक्ट जैसा का वैसे लिख दिया सिंग आ सॉन्ग, अंत में लगा है क्वेश्चन मार्क, तो हमने यहाँ पर अंत में लगा दिया क्वेश्चन मार्क। इस तरह सोल्व करना है। पांचवा क्वेश्चन हमें दिया है he worked very hard he could not pass the exam. यहाँ पर हमें दोनों वाक्य को बीच में बट लगाकर जोड़ना है। तो देखिएगा आप यहाँ पर करते क्या है, जो पहला सेंटेंस है हम उसे जैसा का वैसा लिख देते हैं, फिर हम फुल स्टॉप की जगह लगाते हैं बट, और दूसरा वाक्य हम जैसे का वैसा लिख देते हैं, सिंपल सी बात है। यही नियम होता है, चाहे कोई भी सेंटेंस आपका आए आपको इसी तरह सोल्व करना है। छठा क्वेश्चन हम लेते हैं, इसे हमें जो है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में चेंज करना है, तो आप चेंज कर देंगे children have been playing in the park, हो गया सिंपल। अब आइए बढ़ते हैं सेक्शन डी की तरफ। यहाँ पर हमें क्वेश्चन का आंसर देना है। तो पहला क्वेश्चन हमारा हाउ ओल्ड इज मार्गी, तो यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा आपका 11 ईयर्स। सेकंड क्वेश्चन है what does yellow woods mean, इसका राइट आंसर होगा आपका forest with yellow leaves. Third question है where did Bismillah play the shehnai on fifteenth August 1947, इसका राइट आंसर होगा आपका रेड फोर्ट। फोर्थ का आंसर होगा आपका she torn down the papers of her father's speech. एक एक क्वेश्चन को तैयार कर लीजिए। फिफ्थ क्वेश्चन होगा आपका what does starry spheres mean, इसका राइट आंसर होगा आपका इसका field with stars. Sixth question आपका ये वाला है और इसका आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर A P J Abdul Kalam. Question number 10 में हमें देखिए एक्सट्रैक्ट दिया है, इसे पढ़कर हमें क्वेश्चन का आंसर लिखने हैं। तो एक्सट्रैक्ट को आप पढ़ लीजिए, राइट हम क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। तो पहले क्वेश्चन का आंसर होगा आपका 8 ईयर्स ओल्ड, सेकंड का आंसर होगा हर फ्रेंड्स, थर्ड का आंसर होगा हेड मिस्ट्रेस। अब हम देखते हैं यहाँ पर अपना बी नंबर का क्वेश्चन। यहाँ पर हमें एक्सट्रैक्ट दिए गए हैं जो उनके हमें क्वेश्चन का आंसर लिखने हैं। तो आप एक्सट्रैक्ट को पढ़ लीजिए अच्छे तरीके से, हम डायरेक्ट जो है क्वेश्चन के आंसर देखते हैं। पहला क्वेश्चन दिया है, इसका आंसर होगा आपका ऑटम। सेकंड क्वेश्चन का आंसर होगा आपका because he could not travel both the roads. Third question होगा आपका इसका answer the road not taken. अब क्वेश्चन 11 हम देखते हैं। पहला क्वेश्चन है why was Kezia afraid of her father. सारे क्वेश्चन को तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, अथवा सही तो आपको तैयार करना है, एक भी क्वेश्चन को आपको नहीं छोड़ना है। सेकंड का आंसर होगा आपका what did Margie write in her diary. इसके बाद थर्ड क्वेश्चन का आंसर आपको लिखना है how does Evelyn hear music. Fourth का आंसर लिखना है how did Bruno and the author's wife react when they met at Major zoo. Fifth का आंसर लिखेंगे name 5 kinds of flutes. Sixth का आंसर आपको लिखना है how did Santosh begin to climb mountains. Seventh का आंसर आपको लिखना है where was Abdul Kalam's house. ये आपका आंसर कंप्लीट। आइए अब हम देखते हैं question number 12। Answer the following questions in about 30 words. यहाँ पर हमें 30 शब्दों में क्वेश्चन का आंसर लिखने हैं। तो पहला क्वेश्चन देख लीजिए आपका है where does the traveller find himself, what problem does he face. Second है what does the poet like to do when it rains. Third question है what changes did the slumber bring in the poet's feeling. Question 13 है आपका answer the following questions in about 13 words. First है what does the solar do in the seamstress house. Second है what are the things the child child sees on his way to the fair. Third है who was Veerman. Fourteenth question है, इसका हम देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन।
तो इस तरह विद्यार्थियों आपका जो है यहाँ पर पेपर कंप्लीट हो जाता है। तो आप सारे क्वेश्चन को तैयार कर लीजिएगा। उम्मीद आपको वीडियो हमारा हेल्पफुल लगा तो वीडियो के लिए लाइक का बटन जरूर से दबा देना है। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान पर दबा दीजिएगा ताकि हम जैसे कोई नया वीडियो अपलोड करें आपको उसका तुरंत नोटिफिकेशन मिल रहा है। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ छप्पर फाड़ के शेयर करिए ताकि आपके दोस्तों को भी हमारे वीडियो का लाभ मिल पाए। चलिए मिलते हैं अगले किसी नए वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।